हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी। आप सभी लोगों का स्वागत है वोल्कन IAS के इस प्लेटफॉर्म पे। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें इस लेक्चर की, तो ये लेक्चर हमारा NCERT सीरीज़ का लेक्चर है, जिसके अंदर हम NCERT सीरीज़ की जो बुक्स हैं उन सभी को कवर कर रहे हैं। सिक्स क्लास से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक की जो NCERT की जो बुक्स हैं उनको यहाँ पे कंप्लीट किया जाएगा। आज के अगर लेक्चर की बात करें तो ज्योग्राफी की जो सेवन्थ क्लास की जो बुक है, सेवन्थ क्लास की जो NCERT है, उसको यहाँ पे हम कवर कर रहे हैं। अभी तक हमने Environment सिस्टम के बारे में देखा, हमारे अर्थ के ऊपर जो रॉक्स का फॉर्मेशन है, रॉक की साइकिल है, उन सब के बारे में देखा। तो स्टूडेंट्स, उसी को देखते हुए आज हमारा जो चैप्टर फोर है, चैप्टर फोर के अंदर हम रीड करेंगे कि एटमॉस्फेयर के अंदर किस तरीके से चेंजेज आते हैं, जो एयर है उसका क्या इम्पैक्ट है, एयर के अंदर कौन-कौन सी गैसेज हैं, क्या-क्या कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूएंट है उनका, उन सब के बारे में यहाँ पे इस चैप्टर के अंदर हमको रीड करना है। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें NCERTs की, तो NCERTs are so much important for the UPSC examination. अगर आपको प्रिपरेशन अच्छे से करनी है, अगर आपको अपने जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं उनको अच्छे से एक बार देखना है, तो उसके लिए एक बार आप ज़रूर NCERTs जो बुक हैं उनको अच्छे से रीड कीजिए। हो सकता है कि आपको लगता हो कि आपकी प्रिपरेशन काफ़ी अच्छी है, बट अगर NCERT की जो बुक्स हैं उनसे अगर क्वेश्चन आते हैं तो वो आपको हेल्प करेंगे आपके एग्जामिनेशन के अंदर में। इसके अलावा आपके जो कॉन्सेप्ट्स हैं जो बिल्ड होंगे, अगर आप एडवांस लेवल में हैं, आपने रीड कर रखा है तो आप इन सब चीज़ों को स्किप कर सकते हो। बट अगर आपने प्रिपरेशन स्टार्ट की है, आपका SST इतना अच्छा नहीं रहा अगर स्कूल, स्कूल के समय में, तो आपको एक बार जो सिक्स क्लास की जो बुक है वहाँ से एक बार स्टार्ट करना चाहिए, वहाँ से बातों को एक बार समझना चाहिए जो भी कॉन्सेप्ट्स हैं। तो आज का जो चैप्टर है उसको स्टार्ट करते हैं। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें एयर की, तो एयर तो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है अर्थ के ऊपर। जो अगर सर्वाइवल के लिए भी अगर हम बात करें, एयर के अंदर जो कॉन्स्टिट्यूएंट जो गैसेज हैं, जिन बहुत सारी जो गैसेज हैं जो इसका हिस्सा हैं, उनमें अगर हम बात करें ऑक्सीजन जो हमारी लाइफ लाइन है, जो ऑक्सीजन को जो इनहेल किया जाता है ह्यूमन बींग्स के द्वारा, जिसकी वजह से अभी तक जितने भी प्लानेट्स हैं, एट प्लानेट जो हैं हमारे सोलार सिस्टम के अंदर, तो जिसके अंदर ओनली जो लाइफ एग्जिस्ट है वो अर्थ के ऊपर है, क्योंकि यहाँ पे जो एटमॉस्फेयर है उसका क्रिएशन फर्स्ट, तो सेकंड यहाँ पे ऑक्सीजन का प्रेजेंस होना, इसके अलावा सभी चीज़ों का यहाँ पे प्रॉपर वे में प्रेजेंस होना भी शो करता है कि यहाँ पे जो लाइफ है ओनली अर्थ के ऊपर एग्जिस्ट है। तो स्टूडेंट्स, हम स्टार्ट करते हैं आज का चैप्टर। इसमें स्टूडेंट्स बताया गया है एटमॉस्फेयर के बारे में। एयर की बात होगी तो एटमॉस्फेयर की बात होगी। तो एटमॉस्फेयर की अगर हम बात करें तो एटमॉस्फेयर क्या है, अगर हम एक सिंपल भाषा में इस बात को समझने की कोशिश करें कि एटमॉस्फेयर एक्चुअली में है क्या। एटमॉस्फेयर हवा का वो गुब्बारा है जो अर्थ को चारों तरफ से घेर रखा है, अर्थ को चारों तरफ से घेर रखा है। वो एक हवा का गुब्बारा है, वो एक यहाँ पे ब्लैंकेट के रूप में काम करता है।
तो our earth is surrounded by a huge blanket of air no called as the atmosphere. जो ह्यूज एयर ऑफ ब्लैंकेट है, एयर का जो ब्लैंकेट है उसी को यहाँ पे एटमॉस्फेयर हम बोलते हैं स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स अगर हम बात करें जितनी भी जो लिविंग बींग्स हैं जो यहाँ इस अर्थ के ऊपर रहती हैं on the atmosphere for their survival, वो एटमॉस्फेयर के ऊपर वो कम्प्लीटली डिपेंडेंट होंगी। क्यों डिपेंडेंट होंगी? क्योंकि कुछ हम अगर हम प्लानेट्स की बात करें, प्लांट्स के द्वारा अगर हम बताएं कार्बन डाइऑक्साइड का जो इनहेल किया जाता है, ऑक्सीजन को जो उनके द्वारा आउटहेल किया जाता है। अगर हम बात करें कि नाइट्रोजन का भी जो उनके द्वारा यूज किया जाता है, अगर हम बात करें ह्यूमन बींग्स के द्वारा ऑक्सीजन को जो यूज किया जाता है, तो कम्प्लीटली हम जो जितनी भी लाइफ हैं जो एग्जिस्ट करती हैं इस अर्थ के ऊपर में, वो all lifes completely depend on the atmosphere. Atmosphere के ऊपर कम्प्लीटली डिपेंडेंट हैं क्योंकि उनके जो सर्वाइवल है उसके लिए जो एटमॉस्फेयर है वो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। Atmosphere for the survival of the यहाँ पे जितनी भी ह्यूमन लाइफ हैं, जितनी भी लिविंग बींग्स हैं उन सब के लिए, फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के लिए अगर हम बात करें, ब्रीदिंग के लिए जितने भी हार्मफुल इफेक्ट हैं सनरेज को, उनको भी प्रोटेक्ट करता है हमारा एटमॉस्फेयर। जिसमें हमने देखा कि ओजोन लेयर है, ओजोन लेयर के द्वारा जो अल्ट्रावायलेट जो रेडिएशन है उन सबको प्रोटेक्ट किया जाता है। तो इस तरीके से जो एटमॉस्फेयर है वो कम्प्लीटली यहाँ सर्वाइवल दे रहा है। कम्प्लीटली जो ह्यूमन बींग्स हैं, जितनी भी जो लाइफ है यहाँ पे ह्यूमन बींग्स हैं, प्लांट्स हैं, एनिमल्स हैं, ये सभी लोग कम्प्लीटली डिपेंडेंट हैं एटमॉस्फेयर के ऊपर अगर हम लाइफ के सर्वाइवल की बात करें तो। विदाउट अगर, अगर हम बात करें कि जो अगर अर्थ के जो चारों तरफ ये ब्लैंकेट है, अगर ये ब्लैंकेट का प्रेजेंस नहीं होता तो यहाँ पे अर्थ में क्या होता? स्टूडेंट्स आपको पता होगा कि जो सोलार रेज, सोलार रेज हैं जो यहाँ सोलार से अर्थ की तरफ आती हैं, उनमें से बहुत सारी जो रेज हैं वो रिफ्लेक्ट हो जाती हैं। बट कुछ ऐसी गैसेज हैं जिनके द्वारा जब वो गैसेज रिफ्लेक्ट हो रही होती हैं, जब वो सनरेज, जब वो सोलार लाइट्स हैं जो रिफ्लेक्ट हो रही हैं, तो उस समय में उनको ट्रैप कर लिया जाता है, जिसकी वजह से जो Environment है या हमारा जो Environment है ये कम्प्लीटली कूल आउट रहता है। अगर हम बात करें कि ये एटमॉस्फेयर अगर धरती के चारों तरफ नहीं होता, हमारे अर्थ के चारों तरफ अगर, अगर एटमॉस्फेयर नहीं होता, तो यहाँ पे जो सोलार की जो रेज हैं वो आती और आने के बाद वो कम्प्लीटली यहाँ से आउट एग्जिट कर जाती। तो अर्थ जो है वो कम्प्लीटली एक फ्रोजन के रूप में यहाँ पे रहता। डे टाइम में वो कम्प्लीटली हीटेड के रूप में baked alive by the heat, और नाइट के टाइम में वो कम्प्लीटली फ्रोजन हुआ करता। तो स्टूडेंट्स जो Environment के अंदर जो टेम्परेचर का जो रेगुलेशन है, ह्यूमिडिटी का जो रेगुलेशन है, ये कम्प्लीटली जो एटमॉस्फेयर की जो एक्टिविटीज़ हैं उन्हीं सब के ऊपर यहाँ पे डिपेंडेंट है। यहाँ पे हमारा, अ, जो अर्थ के ऊपर में टेम्परेचर का, जो विंड का प्रेसिपिटेशन का जो रेगुलेशन है वो एटमॉस्फेयर के ऊपर में डिपेंड है। अगर हम बात करें स्टूडेंट्स एटमॉस्फेयर के जो कॉन्स्टिट्यूएंट गैसेज हैं जिनमें सबसे ज़्यादा किसका कंट्रीब्यूशन है, उन सब की अगर हम बात करें तो स्टूडेंट्स आपको पता होगा सबसे ज़्यादा जो है वो यहाँ पे नाइट्रोजन है 78%, ऑक्सीजन 21% है। तो ये दोनों मिला के 99% क्रिएट करते हैं। रेस्ट जो 1% है जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड है, आर्गन है और इसमें वाटर वेपर भी है और ऑल अदर जितनी भी गैसेज हैं वो 0.04% हैं। तो स्टूडेंट्स आपको देख, आपको देखिए यहाँ पे कि नाइट्रोजन और ऑक्सीजन मिला के 99% है यहाँ पे अर्थ पे। नाइट्रोजन का जो प्रेजेंस है वो सबसे ज़्यादा है। तो स्टूडेंट्स अगर हम देखें कि नाइट्रोजन है वो जो एयर के अंदर बहुत ज़्यादा मात्रा में प्रेजेंट है, इसके अलावा ये प्लांट के जो सर्वाइवल के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इसके अलावा नाइट्रोजन हम जब भी रेस्पायरेशन जो प्रोसेस है वो करते हैं, जब भी सांस ली जाती है हम लोगों के द्वारा, तो उसी समय में कुछ ना कुछ जो नाइट्रोजन का जो पार्ट है हम ऑक्सीजन के साथ में इनहेल करते हैं, उसको हम यहाँ पे नाइट्रोजन को यूज करते हैं थोड़ा बहुत, यहाँ पे ये बताया गया है। इसके अलावा जो नाइट्रोजन है उसको प्लांट्स के द्वारा डायरेक्टली इनहेल तो नहीं किया जाता, प्लांट्स के द्वारा डायरेक्टली इनहेल नहीं किया जाता है। यहाँ पे जो नाइट्रोजन को यूज किया जाता है फोटोसिंथेसिस जो प्रोसेस है उसके द्वारा। इसके अलावा इसमें ऑक्सीजन के बारे में बताया गया है कि सेकंड लार्जेस्ट यहाँ पे गैस है और ये काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, फोटोसिंथेसिस के अंदर भी काफ़ी ज़्यादा वर्क करती है। कार्बन डाइऑक्साइड के बारे में यहाँ पे बताया गया है कि कार्बन डाइऑक्साइड जो ग्रीन प्लांट्स हैं उनके लिए कितनी इम्पोर्टेंट है, कार्बन डाइऑक्साइड उनके फूड की जो प्रिपरेशन है उसके लिए कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। तो स्टूडेंट्स हमने यहाँ पे मेजर मेजर गैसे, गैसेज के बारे में देखा, जो हमारा Environment है, जो हमारा यहाँ पे एटमॉस्फेयर है उसके अंदर में ये जो रोल प्ले करती हैं, जिसमें हमने नाइट्रोजन के बारे में देखा, ऑक्सीजन के बारे में देखा और हमने देखा कार्बन डाइऑक्साइड के बारे में। अगर हम बात करें कि जो एयर है हम हीट करते हैं, जब भी एयर कोई होती है, कोई भी हवा होती है, वो जब हीट होती है तो वो एक्सपेंड होगी, एक्सपेंड होगी तो वो लाइटर बनेगी, लाइटर बनने के साथ ही वो ह-, उसका जो यहाँ पे अगर सरफेस पे कोई एयर है, सरफेस पे कोई एयर है, सपोज कीजिए ये सरफेस है, यहाँ पे हीट की वजह से ये एयर यहाँ पे हीट होगी तो वो उसका जो, जो लोकेशन है वो चेंज होगा और यहाँ से एयर ऊपर की तरफ चली जाएगी, जैसे वो लाइट एयर के रूप में यहाँ पे काम करेगी। और, अ, अगर हम बात करें कि जो कोल्ड एयर होगी, कोल्ड एयर यहाँ पे आपको सिंक करते हुए दिखाई देगी स्टूडेंट्स। तो ये स्टूडेंट्स ये एक इम्पोर्टेंट बात है कि हॉट एयर कंटिन्यू राइज करती है एंड द कोल्ड एयर है वो यहाँ पे सिंक करती है। ये इसके बारे में आपको पता होना चाहिए कि जो हॉट एयर है वो यहाँ पे राइज करती है एटमॉस्फेयर के अंदर में। स्टूडेंट्स इसके अलावा ये जो कॉन्सेप्ट है, जो अगर हम बात करें कि अगर हम इंडिया के मानसून सिस्टम की भी बात करें तो इंडिया के मानसून सिस्टम के अंदर भी ये कोल्ड एयर और हॉट एयर का जो कॉन्सेप्ट है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो स्टूडेंट्स आप देखिए कि जहाँ पे हवा है वो हीट होने के बाद में राइज करेगी, हीट होने के बाद में राइज करेगी तो यहाँ पे जो एयर है वो यहाँ पे कम होएगी। यहाँ से एयर यहाँ से राइज कर रही है, यहाँ पे एयर का जो स्पेस है वो खाली हो रहा है, खाली होने की वजह से यहाँ पे जो है ना लो प्रेशर क्रिएट होगा और इसी की वजह से जो एयर हमारी जो जितनी भी एयर विंड्स हैं उनका यहाँ पे मूवमेंट होता है, हायर प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ में मूवमेंट यहाँ पे आपको दिखाई देगा। आप देखिए कि मानसून पीरियड हमारे जो समर सीजन के समय में जो हमारा नॉर्दर्न इंडिया का जो रीजन है ये कम्प्लीटली टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा हाई यहाँ पे होता है और बहुत ज़्यादा टेम्परेचर हाई होने की वजह से यहाँ पे जब लो प्रेशर क्रिएट होगा तो यहाँ पे जो हायर प्रेशर से जो रेज हैं, जो विंड्स हैं, वो यहाँ पे ट्रैवल करेंगी और विंड्स यहाँ पे ट्रैवल करेंगी तो वो मानसून है जो यहाँ पे प्रेसिपिटेशन है वो अपने साथ में लेके आती हैं। ये तिबेतियन प्लेट्यू के साथ में आपको जब हायर जब आप क्लाइमे क्लाइमेटोलॉजी के बारे में जब हम रीड करेंगे तो इन सब टॉपिक्स के बारे में स्टूडेंट्स आपको देखने को मिलेगा कि क्लाइमेटोलॉजी में किस तरीके से जो एयर है उसका जो यूज है वो किया जाता है। यहाँ पे जो अगर हम बात करें प्रेसिपिटेशन के अंदर एयर का यूज होता है, सभी चीज़ों के अंदर एयर का यूज यहाँ पे कम्प्लीटली इंटरडिपेंडेंट है। जब भी हमारे एटमॉस्फेयर के जो प्रोसेस हैं एक दूसरे के ऊपर में, तो इस तरीके से यहाँ मानसून सीजन के लिए भी ये hot air and cold air का जो कॉन्सेप्ट है वो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है। तो स्टूडेंट्स इसके अलावा हम देखते हैं कि एटमॉस्फेयर का जो स्ट्रक्चर है उसके बारे में यहाँ पे हम देखते हैं। यहाँ बेसिकली अगर हम बात करें कि सेवन्थ क्लास की बुक है, इसके अंदर इतना डिटेल के अंदर नहीं बताया गया है। इसके अंदर जब हम हायर स्टैंडर्ड की बुक्स रीड करेंगे तो उसके अंदर हमको देखने को मिलेगा कि जो सबसे पहले जो लेयर होती है अर्थ से जो कम्प्लीटली कनेक्टेड होती है उसको ट्रोपोस्फेयर बोलते हैं, फिर स्ट्रेटोस्फेयर आती है, फिर मीजोस्फेयर आएगी, फिर थर्मोस्फेयर एंड एक्सोस्फेयर। इनको जो लास्ट की थ्री लेयर्स हैं इनको कभी ना कभी एक्सोस्फेयर या आइनोस्फेयर के रूप में भी बोल दिया जाता है स्टूडेंट्स। ये आपको पता होना चाहिए। ये हमारा जो कम्युनिकेशन से रिलेटेड जो सैटेलाइट्स होती हैं उनसे रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पे वर्क होता है। और यहाँ पे बेसिकली जो हीट होती है, जो टेम्परेचर होता है वो बहुत ज़्यादा होगा, बट यहाँ पे कभी आपको फील नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे जो आयंस की जो कमी होने की वजह से कभी भी टेम्परेचर फील नहीं होता है बॉडी के ऊपर में। इसके अलावा हम बात करें कि ट्रोपोस्फेयर के अंदर में, तो स्टूडेंट्स आपको देखने को मिलेगा कि जैसे जैसे हाइट इंक्रीज होगी जो टेम्परेचर है वो यहाँ पे आपको डिक्रीज होता हुआ दिखाई देगा। जो टेम्परेचर है वो आपको डिक्रीज होता हुआ दिखाई देगा हाइट के साथ में। इसमें ऐसा भी बताया जाता है कि एक जो किलोमीटर है उसके ऊपर जो टेम्परेचर है उसके अंदर कितना वेरिएशन आता है उस सब के बारे में बताया गया है। इसके अलावा स्ट्रेटोस्फेयर में आपको देखने को मिलेगा कि स्ट्रेटोस्फेयर के अंदर जो बादल होते हैं वो नहीं होते हैं, क्लाउड फ्री जोन होता है। इसकी वजह से आपको देखने को मिलेगा स्टूडेंट्स कि बहुत सारे जो एरोप्लेन्स हैं वो मैक्सिमम जो फ्लाई करते हैं वो यहाँ पे स्ट्रेटोस्फेयर वाले रीजन के अंदर फ्लाई करते हुए आपको दिखाई देंगे। अब हम इनके सब के बारे में देखते हैं। अगर हम बात करें कि जो ट्रोपोस्फेयर है, ट्रोपोस्फेयर की बात करें, ट्रोपोस्फेयर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट लेयर है एटमॉस्फेयर की, यहाँ एवरेज जो हाइट होती है वो तेरह किलोमीटर होती है इसकी, और ये पोल्स एंड द इक्वेटर के पास जो ये हाइट है वो चेंज होती रहती है स्टूडेंट्स। पोल के पास इनकी हाइट अलग होगी, इक्वेटर के पास इसकी जो हाइट है वो काफ़ी डिफरेंट होगी। तो यहाँ पे जो है एवरेज जो हाइट है वो तेरह किलोमीटर बताई गई है। इसी जो ये जो जोन है एटमॉस्फेयर का, ये जो एरिया है एटमॉस्फेयर का ट्रोपोस्फेयर, सबसे लास्ट में जो अर्थ के पास हमारे होता है तेरह किलोमीटर तक जो रीजन होता है, इसके अंदर आपको सभी तरीके की जो वेदर के जो फिनोमिनाज हैं, सभी तरीके के जो वेदर के फिनोमिना हैं वो आपको देखने को मिलेंगे। आपको रेनफॉल यहाँ पे देखने को मिलेगी, आपको फोग भी यहीं पे देखने को मिलेगा, आपको हेल स्टॉर्म भी यहीं पे देखने को मिलेगा, जो ओले गिरते हैं जिनको ओले बोलते हैं वो भी आपको यहीं पे देखने दे, देखने को मिलेगा स्टूडेंट्स। तो ये हमने देखा कि जो ट्रोपोस्फेयर है उसका यहाँ पे क्या इंपॉर्टेंट है, जितनी भी यहाँ पे हमारे एक्टिविटीज़ हैं, जो भी वेदर से रिलेटेड जो एक्टिविटीज़ हैं वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी स्टूडेंट्स। अब हम चलते हैं नेक्स्ट उसके अंदर में, नेक्स्ट जो लेयर है हमारे एटमॉस्फेयर की। अगर हम बात करें कि जो नेक्स्ट लेयर है, next layer is the stratosphere layer है स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स स्ट्रेटोस्फेयर लेयर के अंदर आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पे किसी तरीके की क्लाउड नहीं होते हैं। जो ट्रोपोस्फेयर के बाद में जो सेकंड लेयर होती है उसी को यहाँ पे बोलते हैं स्ट्रेटोस्फेयर लेयर। स्ट्रेटोस्फेयर लेयर की जो हाइट होती है वो 50 किलोमीटर तक आपको देखने को मिलेगी। और ये लेयर सबसे ज़्यादा जो यहाँ पे जो क्लाइमेटिक एक्टिविटीज़ हैं, जो भी यहाँ पे वेदर की एक्टिविटीज़ हैं, उन सबसे कम्प्लीटली फ्री होता है। उन सबसे कम्प्लीटली फ्री होने की वजह से यहाँ पे कभी ना कभी आपको ना तो आपको क्लाउड देखने को मिलेगा, ना आपको कोई और दूसरी एक्टिविटीज़ हैं वो देखने को मिलेगी। इसी वजह से इसी रीजन के अंदर में जो एयरप्लेन्स हैं, जो एयरप्लेन्स हैं उनके फ्लाई के लिए ये सबसे बेस्ट जोन होता है। तो स्टूडेंट्स हमने देखा ट्रोपोस्फेयर के बारे में, उसकी हाइट जो तेरह किलोमीटर बताई गई है। फिर स्ट्रेटोस्फेयर के बारे में देखा जो क्लाउड फ्री जोन होता है और यहाँ पे जो एयरप्लेन्स के जो फ्लाई है उसके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। स्टूडेंट्स ये इंपॉर्टेंट है, स्ट्रेटोस्फेयर ही वो रीजन है जहाँ पे हमारी ओजोन लेयर है वो एग्जिस्ट होती है और ओजोन लेयर वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट एक लेयर है हमारे अर्थ को जो अल्ट्रावायलेट रेडिएशन है, जो पैराबैंगनी किरणें हैं जो हमारे सूर्य से आती हैं, उनसे हमको बचाने के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है।
स्ट्रेटोस्फीयर के अंदर एग्जिस्ट करती है ओजोन लेयर। तो ओजोन लेयर के प्रोटेक्शन से रिलेटेड, उसको रिस्टोरेशन करने से रिलेटेड बहुत सारे जो कन्वेंशन हैं हमारे वर्ल्ड के अंदर चलते रहते हैं, आपको उन सब के बारे में पता होना चाहिए कि वियना कन्वेंशन किस चीज़ से रिलेटेड है। इन सब बातों के बारे में आपको पता होना चाहिए कि ओजोन लेयर के अंदर जब हेल, जब वो होल हो गया था, एक छेद हो गया था, तो उसको रिस्टोर करने से रिलेटेड किस तरीके से यहाँ पे हमारे जितने भी इन्वायरमेंटलिस्ट हैं उन लोगों के द्वारा कैंपेन चलाया गया और सभी कंट्रीज़ के द्वारा प्रॉमिस भी किया गया उसको प्रोटेक्ट करने से रिलेटेड। बहुत सारे जो सी एफ सी हैं, एच एफ सीज हैं, ऐसे जो ओजोन डिप्लेटिंग जो सब्सटेंस हैं उनको यहाँ पे बैन किया गया है वर्ल्ड के अंदर में, उनको फेज आउट करने के लिए प्लान्स क्रिएट किए गए हैं। तो हमने देखा ट्रोपोस्फेयर के बारे में, हमने देखा स्टूडेंट स्ट्रेटोस्फेयर के बारे में। अब हम देखें जो थर्ड लेयर होती है मीजोस्फेयर। ये मीजोस्फेयर जो लेयर होती है, सबसे पहले ट्रोपोस्फेयर होगा, फिर स्ट्रेटोस्फेयर होगा और स्ट्रेटोस्फेयर के बाद में जो थर्ड लेयर आएगी वो आएगी मीजोस्फेयर। और ये मेज आपको जानकारी होगी जो मीटेरॉइड्स हैं जो हम बाहर से पृथ्वी की तरफ जब वो आते हैं तो उनका जो कम्प्लीटली बर्न आउट हो जाते हैं, कम्प्लीटली वो जल जाते हैं, वो आपको इसी लेयर के अंदर देखने को मिलेगा। जब भी वो अर्थ के अंदर एंटर करते हैं, हमारे एटमॉस्फेयर के अंदर में एंटर करते हैं, तो यहाँ पे एयर की वजह से बहुत ज़्यादा फ्रिक्शन होता है और फ्रिक्शन होने की वजह से यहाँ पे इनके अंदर में जो आग जो आपको देखने को, जिनको हम कभी-कभी पुच्छल तारा के नाम से आपने देखा होगा, जिसको बोलते हैं कि तारा टूटना, ये सब एक्टिविटी जो हमने सुनी होंगी आपके जो डे टू डे लाइफ के अंदर आपने कभी ना कभी इन चीज़ों को सुना होगा। तो जो मीटेराइट्स हैं वो कम्प्लीटली जो बर्न आउट है वो इसी लेयर के अंदर में होता है जब वो ए, हमारे जो स्पेस है उसके अंदर में एंटर करेगा। अब हम बात करते हैं फोर्थ लेयर की students. Fourth layer is the thermosphere layer है। थर्मोस्फेयर लेयर ये जो टेम्परेचर है वहाँ पे राइज करेगा थर्मोस्फेयर लेयर के अंदर में हाइट इंक्रीज करने के साथ में। Ionosphere is a part of this layer, it extend between the 80 kilometre to 400 kilometre तक ये यहाँ पे एक्सटेंड करता है। दिस लेयर, ये जो हमारे रेडियो ट्रांसमिशन है, जो हमारे सैटेलाइट सिस्टम है, आपने देखा होगा कि ये जो अर्थ है, अर्थ के ऊपर यहाँ से कुछ, यहाँ से कुछ अगर छोड़ा जा रहा है, यहाँ से अगर कुछ रेज जा रही हैं सैटेलाइट्स के कम्युनिकेशन से रिलेटेड, तो वो यहाँ पे हेल्प करती हैं, या एक तरफ से एब्जॉर्ब करके दूसरी तरफ उनको अगर उसको सेंड करना है तो सैटेलाइट सिग्नल्स के लिए, ट्रांसमिशन सिस्टम के लिए ये जो आइनोस्फेयर, थर्मोस्फेयर की जो लेयर है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये रिफ्लेक्ट बैक करती है ट्रांसमिशन रेडियो एक्टिव लाइंस को यहाँ पे इसी लेयर के द्वारा, तो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है थर्मोस्फेयर की हमारी ये लेयर। अगर हम देखें नेक्स्ट जो लेयर है, सबसे लास्ट लेयर, जिसको एक्सोस्फेयर भी बोला जाता है, ये सबसे अपर मोस्ट लेयर होती है एटमॉस्फेयर की, जिसको एक्सोस्फेयर बोला जाता है। यहाँ पे जो एयर है वो काफ़ी थिन होती है, काफ़ी कम मात्रा में एयर पाई जाती है यहाँ पे।
लाइट गैस यहाँ पे मिलेंगी आपको, हीलियम, हाइड्रोजन यहाँ पे फ्लोट करती हैं, float into the space from here. तो स्टूडेंट्स ये हमने जो पांचों लेयर हैं, ट्रोपोस्फेयर है सबसे पहली एक्टिव, सबसे पहली लेयर जिसके अंदर सभी तरीके की जो वेदर की एक्टिविटीज़ हैं, जैसे कि अगर हम करें बारिश का होना, यहाँ पे धुंध का गिरना, फोग का होना, ड्रिजलिंग का होना, रेनफॉल का होना, जो इम्पोर्टेंट एक्टिविटीज़ हैं वो सभी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। सेकंड जो लेयर है ओजोन लेयर से रिलेटेड स्ट्रेटोस्फेयर की लेयर है, जहाँ पे ओजोन लेयर का एग्जिस्टेंस है। इसके अलावा वहाँ पे अगर हम बात करें क्लाउड फ्री जोन होता है, हमारे जो एयरप्लेन्स हैं उनके फ्लाई के लिए कितना इम्पोर्टेंट रीजन है। थर्ड अगर हम बात करें कि मीजोस्फेयर की बात है, मीजोस्फेयर वही एरिया है जहाँ मीटेरॉइड्स कम्प्लीटली बर्न आउट हो जाते हैं। थर्मोस्फेयर की बात करें, thermosphere very important for radio communication, जो रेडियो सैटेलाइट्स हैं उन सब के कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स हैं उन सब के लिए कितना इंपॉर्टेंट है। अगर हम बात करें एग्जोस्फेयर की, तो एग्जोस्फेयर वो एरिया सबसे लास्ट एरिया होता है एटमॉस्फेयर का सबसे लास्ट रीजन, जहाँ पे बेसिकली ट्रांसमिशन से रिलेटेड तो कोई एक्टिविटी नहीं है, बट यहाँ पे जो एयर आपको मिलेगी वो काफ़ी थिन मात्रा में मिलेगी। अब हम देखते हैं स्टूडेंट्स कि टेम्परेचर का किस तरीके से चेंज होता है यहाँ पे हमारे अर्थ के ऊपर में, क्या विंड्स का वहाँ पे कोई इफ़ेक्ट है, क्या ये एटमॉस्फेयर या एयर का कोई वहाँ पे इफ़ेक्ट होता है। तो हम देखें स्टूडेंट्स कि जो टेम्परेचर है इम्पोर्टेंट फैक्टर है जो इन्फ्लुएंस करता है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ टेम्परेचर की। अगर हम बात करें हमारी अर्थ, अर्थ के ऊपर में, उसको बोलते हैं इंसोलेशन। इंसोलेशन क्या होता है? इंसोलेशन बेसिकली जो सन से कुछ रेज हैं जो अर्थ की तरफ आ रही हैं, सन से कुछ रेज हैं जो अर्थ की तरफ आ रही हैं, वो यहाँ पे किस तरीके से आ रही हैं, तो जो इंसोलेशन का जो रेट है वो कम्प्लीटली यहाँ पे हमारे टेम्परेचर को डिपेंड करेगा। आपको देखने को मिलेगा students, insolation is the incoming जो solar energy intercepted by the earth, the amount of insolation जो है वो डिक्रीज होगा। अगर हम इक्वेटर से पोल की तरफ जाएंगे तो वहाँ पे आपको जो इंसोलेशन है, जो पृथ्वी, जो हमारे सन है, सन से जो पृथ्वी की तरफ जो रेज आ रही हैं वो यहाँ पे आपको डिक्रीज होता हुआ दिखाई देगा। The amount of insolation decrease from the equator towards the pole, therefore the temperature decrease in the same manner. और इसी की वजह से स्टूडेंट्स आपको देखने को मिलेगा कि पोलार रीजन के अंदर में जो आइस है, जो ग्लेशियर फॉर्मेशन है, ये सब चीज़ें जो एक्टिविटीज़ हैं वो आपको देखने को वहाँ पे पोलार रीजन के अंदर मिलेगी, क्योंकि इंसोलेशन की जो काफ़ी ज़्यादा कमी होने की वजह से वहाँ पे आपको ये सब देखने को मिलेगा। तो स्टूडेंट्स वहाँ पे जो कंट्रीज लोकेटेड हैं, जैसे हम बात करें जो हमारे आर्कटिक रीजन के अंदर जो कंट्रीज लोकेटेड हैं, तो वो वही कंट्रीज हैं जहाँ पे सिक्स मंथ तक यहाँ पे आपको सोलार जो सन है वो आपको देखने को मिलेगा। सिक्स मंथ तक जो सन आपको देखने को मिलेगा वो काफ़ी ज़्यादा कम देखने को मिलेगा, जिसके अंदर जो मिडनाइट जो कंट्री बोला जाता है, एक नॉर्वे नाम से कंट्री है, उसके बारे में आप कभी देखना कि आपको रात को 12 बजे तक वहाँ पे सन देखने को मिलेगा। तो इस तरीके की जो वहाँ पे सिक्स मंथ के लिए और सिक्स मंथ के लिए फिर कम्प्लीटली जो सन है वो आपको डे टाइम में सिक्स आवर के लिए या टेन आवर के लिए ही आपको देखने को मिलेगा। तो ये सब चीज़ें हैं जो टेम्परेचर से रिलेटेड हैं, ये इंसोलेशन से रिलेटेड हैं। इसके अलावा जो टेम्परेचर है जो सिटीज़ के अंदर हायर होता है देन द विलेजेस, अगर हम कंपेयर की बात करें स्टूडेंट्स, उसके बिहाइंड में जो मेन रीजन है, सिटीज़ के अंदर ज़्यादा टेम्परेचर होने के बिहाइंड में जो मेन रीजन है वो है यहाँ पे कंक्रीट शेप का होना। सिटीज़ के अंदर कंक्रीट शेप होती है। आप देखिए कि जो रोड हैं वो कम्प्लीटली कंक्रीट की बनी होती हैं, बिल्डिंग्स कम्प्लीटली कंक्रीट की बनी होती हैं। और इंडियन सिटीज़ में बेसिकली अर्बनाइजेशन का जो प्रोसेस है वो काफ़ी अनप्लान्ड अर्बनाइजेशन है, आपको देखने को मिलेगा। अनप्ला अनप्लान्ड अर्बनाइजेशन की वजह से आपको ना तो पार्क आपको देखने को मिलेंगे, जो वाटर बॉडीज हैं वो भी डिक्लाइन हो रही हैं। जो हमारे सिटीज़ के अंदर वाटर बॉडीज हुआ करती थी, पॉन्ड हुआ करते थे, तालाब हुआ करते थे, वो आपको अब कम्प्लीटली डिक्रीज होने को देखने को मिलेंगे। और अभी जो प्रेजेंटली एक जो नया अर्बनाइजेशन से रिलेटेड एक नई जो क्राइसिस सामने आई है, अर्बन फ्लड नाम से आपको एक नया कॉन्सेप्ट देखने को मिला है कुछ पिछले पाँच या दस साल के अंदर में। अर्बन एरियाज़ में जो एकदम से रैपिड वे में बारिश हो जाए, जो रेनफॉल है उसका जो अमाउंट है वो काफ़ी तेज़ हो, तो अर्बन एरियाज़ के अंदर जो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि अर्बन एरियाज़ के अंदर फ्लड लाइक सिचुएशन जो क्रिएट हो जाती है, उसके बिहाइंड में जो रीजन है, कारण क्या है उसका अगर हम बात करें तो जो पौंड हैं, जो पहले तालाब हुआ करते थे किसी भी सिटी के अंदर में, उनकी जो संख्या है वो कम होना, ये एक बहुत बड़ा रीजन है हमारे जो यहाँ पे अर्बन एरियाज के अंदर में। तो स्टूडेंट्स ये सब हमने देखा टेम्परेचर के बारे में। अगर हम अब देखें कि यहाँ पे जो एयर का जो प्रेशर होता है वो यहाँ पे किस तरीके से चेंज करता है, तो स्टूडेंट्स हमने देखा कि जो एयर है यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट काइंड की जो एयर है वो एयर प्रेशर जो डिफाइन किया जाता है as a pressure exerted by the weight of air on the earth surface. जैसे जैसे हम लेयर्स के अंदर जाएंगे एटमॉस्फेयर के जो प्रेशर है एयर का वो कम्प्लीटली फॉल होगा। एयर का जो प्रेशर है वो हाईएस्ट आपको देखने को मिलेगा सी लेवल पे। सी लेवल का जो रीजन है वहाँ पे आपको हाईएस्ट देखने को मिलेगा और डिक्रीज विद द हाइट के साथ में ये डिक्रीज होगा। Horizontally the distribution of air pressure is influence by the temperature of the air at the given place. कोई भी कहीं पे भी अगर हम एयर के प्रेशर की बात कर रहे हैं तो वहाँ पे हमको टेम्परेचर को भी देखना होगा कि वहाँ पे जो एयर है उसको टेम्परेचर कितना मिल रहा है। स्टूडेंट्स अगर हम बात करें कि इक्वेटर वाले रीजन में तो एयर का वहाँ पे प्रेशर काफ़ी कम होगा। उसके बिहाइंड में जो रीजन है वो ये है कि मैक्सिमम इंसुलेशन का मिलने की वजह से जो एयर है वो हीट होगी, हीट होने की वजह से वहाँ पे लाइट वेट वहाँ पे होगा और लाइट वेट होने की वजह से जो एयर है वो अबाउ एरियाज़ में राइज करेगी। स्टूडेंट्स इसके अलावा बात करें in area where temperature is high air get heated and the rise the The this create a low pressure area. Low pressure area is associated with the cloud sky and wet weather. Cloud sky और वेट वेदर से क्यों एसोसिएटेड है, इसके बारे में आपको देखना होगा। जो हमने अभी तक जो इंडियन मानसून के बारे में देखा कि इंडियन मानसून में किस तरीके से यहाँ पे एरिया है जो वहाँ पे हीट होगा, टू मच हीट होने की वजह से जब जो अरेबियन ओशन है वहाँ से जो विंड्स आएंगी वहाँ पे जो हायर प्रेशर होने की वजह से लो प्रेशर एरियाज़ के अंदर विंड है जो ट्रैवल करेंगी, ट्रैवल करेंगी तो यहाँ पे आपको बारिश देखने को मिलेगी। Students, in area having the low temperature, air वहाँ पे कोल्ड होती है, therefore the heavy heavy air sinks and create a high pressure area. This high pressure area is associated with the clear and the sunny sky. The air always move from the high pressure area to low pressure area. जो यहाँ पे हमारे क्लाइमेट के अंदर सर्कुलेशन का जो इम्पोर्टेंट काम है वो एयर के द्वारा किया जाता है। हायर प्रेशर एरिया जो होगा वहाँ से एयर हमेशा ट्रैवल करेगी लो प्रेशर एरिया की तरफ। ये स्टूडेंट्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हमारे जो साइक्लोन्स बनते हैं उसके बिहाइंड में भी यही रीज़न है, लो प्रेशर का क्रिएट होना, फिर हाई प्रेशर की तरफ उसका लो, लो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ जाना। इन सब जो एक्टिविटीज़ को आप डिटेल में रीड करोगे जब आप हायर स्टैंडर्ड की बुक्स हैं जब रीड करेंगे उसमें। अगर हम बात करें स्टूडेंट्स विंड है, विंड का जो मूवमेंट है एयर का हायर प्रेशर एरिया से लो प्रेशर एरिया की तरफ होता है। अब विंड भी काफ़ी तरीके की होती हैं। अगर हम बात करें जो परमानेंट विंड है, कुछ ऐसी जो ट्रेड विंड है जैसे ट्रेड विंड हैं, वेस्टर्लीज हैं, इनको परमानेंट विंड बोला जाता है। ईस्टर्लीज हैं, वेस्टर्लीज हैं, इनको परमानेंट विंड इसलिए बोला जाता है कि ये जो विंड है ये थ्रू आउट द ईयर, ऐसा कोई रीजन होता है जहाँ पे थ्रू आउट द ईयर ये आपको रेनफॉल, ये जो विंड है ये आपको देखने को मिलेगी, परमानेंट के रूप में ये विंड आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। अगर हम बात करें सीजनल विंड क्या होती हैं, जैसे मानसून सीजन के समय में जो विंड होती हैं उनको यहाँ पे बेसिकली सीजनल विंड बोला जाता है कि एक सीजन के समय में वहाँ से हवा आएगी और वहाँ के वो बारिश लेके आएगी और बारिश यहाँ पे इंडिया में आपको बारिश देखने को मिलेगी। लोकल विंड क्या होती हैं कि लोकल विंड में लोकल एरिया के अंदर जो higher pressure and low pressure create होने की वजह से जो विंड्स यहाँ पे क्रिएट होती हैं उनको लोकल विंड बोला जाता है। जैसे नॉर्दर्न इंडिया के अंदर में, नॉर्दर्न इंडिया के अंदर में आपको देखने को मिलेगा कि जैसे ही जो टेम्परेचर है वो यहाँ पे राइज करेगा तो हवा है वो यहाँ पे राइज करेगी। एयर यहाँ पे राइज क्यों करेगी, उसके बिहाइंड में रीज़न है कि एयर यहाँ पे हीट होगी, हीट होने की वजह से वो उसका जो वेट है वो कम होगा, कम होने की वजह से वो राइज करेगी और उस, उस विंड को उस समय में बोला जाता है लू। लू आपने वर्ड सुना होगा। इसके अलावा स्टूडेंट्स और भी बहुत सारे कंट्रीज़ हैं वहाँ डिफरेंट डिफरेंट नाम से बहुत सारी जो एयर हैं उनको अलग अलग नाम से यहाँ पे बोला जाता है। उन सब के बारे में जब हम एक बुक है जीसी लियोंग नाम की जो बुक है उसको जब हम रीड करेंगे तो वहाँ पे हम देखेंगे कि कितनी डिफरेंट डिफरेंट काइंड की जो यहाँ पे विंड्स हुआ करती हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें मॉइस्चर जो है, जो यहाँ पे बारिश का जो बात है उसके बारे में अगर हम बात करें स्टूडेंट्स, व्हेन वाटर वेपर जो है from land and different water bodies से जब वो वाटर वेपर बन के एक मॉइस्चर के रूप में हवा में जाती है और वो वहाँ पे ह्यूमिडिटी क्रिएट करती है मॉइस्चर के रूप में। अगर वाटर वेपर राइज होगी, राइज होने के साथ साथ ऊपर जाने की वजह से जो हाइट इंक्रीज होने की वजह से जो टेम्परेचर है वो डिक्रीज होता है। टेम्परेचर डिक्रीज होने से स्टूडेंट्स आपको देखने को मिलेगा कि वो वाटर वेपर है वो कूल डाउन होगी और कूल डाउन होने की वजह से वो वहाँ पे जो बादल हैं, जो क्लाउड्स हैं, उनका फॉर्मेशन करेंगी। उनका फॉर्मेशन करने की वजह से वो ड्रॉपलेट्स के अंदर फॉर्म होगी। Cloud just masses of just water droplets, with these droplets of water become too heavy to float in air, then they become down as a precipitation. इसके अलावा स्टूडेंट्स आपको प्रेसिपिटेशन के बारे में यहाँ बात की, अगर एक प्रोसेस और होता है कंडेंसेशन का, जो आपको जेट एयरप्लेन्स हैं हवा के अंदर आपको कभी ना कभी आपने आसमान में देखा होगा, आपको वाइट कलर की एक जो लाइन है वो देखने को मिलेगी एयरप्लेन के बैक साइड में। तो वो ये शो करता है कि जो एयर वहाँ इंजन होता है जेट प्लेन्स का, वो अपने बिहाइंड में जो मॉइस्चर यहाँ से रिलीज करता है, मॉइस्चर जो वहाँ इंजन से जो रिलीज होता है वो कंडेंस हो जाए और वो हमको यहाँ पे एक टेल के रूप में जो देखने को मिलेगा किसी भी एयरप्लेन के बैक साइड में। वो कंडेंस मॉइस्चर सम टाइम तक जब देख, ज़्यादा समय तक हमको जब देखने को मिलेगा जब वहाँ पे एयर का मूवमेंट बहुत कम है। अगर एयर का मूवमेंट कम है तो आपको वहाँ पे जो कंडेंसेशन की वजह से, जो एयर एयरप्लेन के मॉइस्चर की वजह से जो कंडेंसेशन का प्रोसेस हुआ है वो तो उसकी वजह से हमको यहाँ पे जो एक टेल्स के रूप में वहाँ देखने को मिलेगा। स्टूडेंट्स हमने प्रेसिपिटेशन के बारे में देखा तो यहाँ पे जो रेनफॉल है उससे रिलेटेड कुछ रेनफॉल यहाँ पे बताई गई हैं। सबसे पहली बात बताई गई है साइक्लोनिक रेनफॉल। साइक्लोनिक रेनफॉल क्या होती है, जिसमें जो विंड है उसका वो, वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। एयर का जो एक्टिवेशन है, एयर की जो इम्पोर्टेंस है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। दूसरी जो रेनफॉल बताई गई है वो रिलीफ रेनफॉल, जिसको ओरोग्राफिक रेनफॉल बोला जाता है। ओरोग्राफिक रेनफॉल वो होती है स्टूडेंट्स कि एक ये पहाड़ है और यहाँ पे जो बादल आए, बादल की वजह से इसी साइड में बारिश का हो जाना और जो पहाड़ है, जो माउंटेन है उसके दूसरे साइड में, अपोजिट साइड में बारिश का ना होना, उसको यहाँ पे ओरोग्राफिक रेनफॉल बोला गया है। ये आपको बहुत सारे जो हिली एरियाज हैं वहाँ पे देखने को मिलेगा कि एक साइड यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा मानसून देखने को मिलेगा और दूसरी साइड आपको ड्रोट टाइप जो सिचुएशन होती है, जो पानी की जो कमी वाली सिचुएशन होती है वो आपको देखने को मिलेगी। जैसे स्टूडेंट्स अगर हम बात करें, आप अगर वेस्ट, हमारा जो वेस्टर्न घाट का जो रीजन है, हमारे जो कंट्री में जो वेस्टर्न घाट का जो रीजन है, तो आपको जो इसको वेस्टर्न साइड है इसके अंदर जो रेनफॉल है वो आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगी। बट वेस्टर्न घाट के जो ईस्टर्न साइड में अगर आप जाओगे तो यहाँ पे जो सिचुएशन है वो कम्प्लीटली डिफरेंट है, इतना ज़्यादा रेनफॉल नहीं हो पाता है। एक तो इसके बिहाइंड में जो कुछ ज्योग्राफिकल रीजन ये हैं कि वेस्टर्न घाट जो है वो कम्प्लीटली यहाँ पे कंप्लीट है, यहाँ पे कोई भी डिवाइड नहीं है, यूनिफॉर्म है। जो माउंटेन रीजन्स हैं, जो माउंटेन्स हैं वो कम्प्लीटली यूनिफॉर्म हैं। इसके अलावा उनकी जो हाइट है वो काफ़ी ज़्यादा है। हाइट काफ़ी ज़्यादा होने की वजह से जो मैक्सिमम जो रेनफॉल है वो वेस्टर्न साइड में देखने को मिलेगी आपको, जो वेस्टर्न घाट है उसकी। इसके अलावा स्टूडेंट्स एक तरीके की और रेन होती है जिसको बोला जाता है कन्वेक कन्वेक्शनल रेनफॉल। कन्वेक्शनल रेनफॉल वो होती है जिसमें डायरेक्टली जो सीधी जो यहाँ पे बारिश होती है उसको बोला जाता है convectional rainfall. Convectional rainfall is so much important. Convectional rainfall अगर कंटिन्यू होती है तो आपको यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा जो बारिश है वो देखने को मिलेगी किसी भी रीजन के अंदर में। तो स्टूडेंट्स ये हमने एयर जो हमारा अगर हम बात करें कि एयर स्पेस है, जो एयर से रिलेटेड जो एक्टिविटीज़ हैं उन सब के एयर स्पेस नहीं है सर स्टूडेंट्स, एटमॉस्फेयर है जिससे रिलेटेड जो भी एक्टिविटीज़ हैं उन सब के बारे में हमने देखा कि एटमॉस्फेयर की वजह से यहाँ किस तरीके से चेंज आते हैं, किस तरीके से एटमॉस्फेयर में जो टेम्परेचर है, जो विंड है, विंड मासेज हैं, जो वहाँ पे प्रेशर है, उन सब के बारे में देखा। इसके अलावा हमने देखा कि जो स्ट्रेटोस्फेयर हैं, जो ट्रोपोस्फेयर हैं, जो हमारे एटमॉस्फेयर की डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स हैं, उन सब के बारे में यहाँ पे हमने देखा। तो हम और लेक्चर्स के साथ आएंगे स्टूडेंट्स, जिसके अंदर और डिटेल में आपको करवाएंगे। ज्योग्राफी की जब हायर स्टैंडर्ड की बुक्स जब चलेंगी तो वहाँ पे तो कंप्लीट डिटेल में आपको कंप्लीट करवाना है। तो स्टूडेंट्स आप देखिए इन वीडियोज़ को। Thank you, thank you very much.